ये है दोस्तों redmi का नया स्मार्टफोन Redmi A3 जो redmi ने लेटेस्ट लॉन्च कर दिया इंडिया के अंदर और ये जो है दोस्तों एक budget स्मार्टफोन है जो कि आपको काफ़ी कम प्राइस में मिलता है। तो इस वीडियो में मैं इसकी unboxing करके आपको दिखाऊंगा इसके अंदर आपको कैसे Features मिलते हैं और आपको इसको Kharidna चाहिए नहीं Kharidna चाहिए। अगर आपका budget जो है दोस्तों आपको मतलब दस हज़ार के अंदर में अपना फ़ोन लेना है तो ये आपको जो है दस हज़ार से कम प्राइस में मिल जाता है, साढ़े नौ हज़ार के आसपास, और उससे भी दो तीन सौ रुपये कम में मिल जाएगा तो नौ हज़ार दो सौ रुपये के आसपास ही आपको मिल जाएगा redmi का नया ए थ्री। तो जानेंगे दोस्तों ये आपके लिए कैसा है, तो वीडियो एंड तक जरूर देखिएगा और एक लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचती रहें। तो बॉक्स तो इसका आपको कुछ इस तरीके से रेड एंड व्हाइट colour में मिल जाता है दोस्तों। चलिए अनबॉक्स करके मैं आपको दिखाता हूँ बॉक्स के कंटेंट्स इसके साथ क्या क्या मिलते हैं। तो जैसे ही दोस्तों आप इसको अनबॉक्स करते हैं सबसे पहले तो यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से इसकी पैकिंग मिलती है जो कि काफी डिफरेंट है पहले से, और फोन को निकालना थोड़ा मुश्किल ही नहीं, और कुछ इस तरीके से इज्जत के साथ निकालना पड़ेगा। तो यहाँ पे हमें जो है फ़ोन मिल जाता है सबसे पहले रैपर के अंदर, और पैकिंग देखिए इसकी क्या ही मतलब अजीब ही पैकिंग बनाई है। इसके बाद जो यहाँ पे ये कुछ इस तरीके से बॉक्स मिलता है अलग ही डिज़ाइन में बिल्कुल ही, और अंदर की तरफ कुछ यूज़र मैनुअल ही रखे हुए हैं, इसके अलावा तो और कुछ नहीं है। इसके अलावा दोस्तों बॉक्स के जो कंटेंट्स हैं यहाँ पे आपको अंदर की तरफ कुछ इस तरीके से रखे हुए मिल जाते हैं। एक टाइप सी केबल दी गई है जिसकी लेंथ और क्वालिटी दोनों काफ़ी अच्छी है, तो केबल की क्वालिटी काफ़ी बढ़िया है। और लास्ट में रखा हुआ मिलता है दोस्तों ये व्हाइट colour में एक चार्जर, जो कि एक जो है सिंपल 10 वॉट का ही चार्जर है। तो चार्जर फास्ट तो नहीं दिया गया है, सिंपल 10 वॉट का ही मिलता है। ये चीज़ मुझे इसके अंदर थोड़ी नॉर्मल लगी क्यों, क्योंकि मतलब अभी कुछ फ़ोन्स ऐसे लॉन्च हुए हैं जिनके साथ आपको 45 वॉट का भी चार्जर मिल जाता है इस budget में, और इसके साथ सिर्फ 10 वॉट का ही है। तो बॉक्स के जो कंटेंट्स है ना दोस्तों वो तो आपको नॉर्मल टाइप के मिलते हैं ना, तो कवर है और जो है टाइप सी केबल, ये चीज़ तो बढ़िया है, लेकिन चार्जर और ज़्यादा फास्ट होना चाहिए था। लेकिन चलिए सब चीज़ों को करते हैं साइड में, आपको दिखाता हूँ आपको फ़ोन का डिज़ाइन कैसा मिलता है और देखने में हमारा Redmi A3 कैसा है, जो आपको मिलता है दोस्तों साढ़े नौ हज़ार में, छः जी बी रैम, एक सौ अट्ठाईस जी बी स्टोरेज वाला वेरिएंट। तो दोस्तों जैसे ही आप इसको अनरैप करते हैं और ये रहा इसका डिज़ाइन जो कि आपको मिलता है दोस्तों वीगन लेदर फिनिश में। सबसे बढ़िया चीज़ इसके अंदर ये है, डिज़ाइन की क्वालिटी बहुत प्रीमियम दी गई है। करीब से मैं इसका डिज़ाइन का जो है दोस्तों पैटर्न आपको दिखाता हूँ, इसके अंदर आपको जो है कैसा लाइट का इफेक्ट देखने को मिलता है और क्वालिटी कैसी है। तो यहाँ पे दोस्तों सबसे पहले कैमरे का मॉड्यूल आप देखिए, यहाँ पे आपको कुछ इस तरीके से जो है इफेक्ट्स देखने को मिलते हैं जो कि इसके कैमरे के डिज़ाइन को काफ़ी बढ़िया बनाते हैं। तो कुछ इस तरीके से आपको जो है दोस्तों ये शेड मिल जाता है दोस्तों इस तरीके से, और यहाँ पे एआई कैमरा लिखा हुआ है, दो कैमरे दिए गए हैं, यहाँ पे फ्लैश लाइट है। बाकी डिज़ाइन बहुत ही बढ़िया लग रहा है, मतलब देखने में लग नहीं रहा है ये दस हज़ार के अंदर आने वाला स्मार्टफोन है, क्योंकि डिज़ाइन जो है काफ़ी अच्छा लग रहा है। इसके और दूसरे कलर्स भी आते हैं, ब्लू colour, तो आप उसको भी देख सकते हैं। मुझे ये colour थोड़ा सिंपल ही लग रहा है, वैसे मैंने इसको ले तो लिया, लेकिन ये चीज़ जो है दोस्तों थोड़ी सी मतलब मुझे इसमें नॉर्मल टाइप की लग रही है, ऐसा नहीं कि बहुत ही बढ़िया colour हो, तो सिंपल टाइप का लग रहा है। ब्लू colour इससे ज़्यादा बेटर लगेगा। बाकी आप जो है अगर उसकी unboxing देखना चाहते हैं ब्लू colour में इस फोन के, तो आप कमेंट में बता दिएगा। क्वालिटी अगर देखी जाए तो वो चीज़ तो काफ़ी बढ़िया है। redmi की ब्रांडिंग आपको यहाँ पे मिलती है और पूरा वीगन लेदर फिनिश में डिज़ाइन है, तो स्क्रैचेस वगैरह एकदम नहीं आएंगे दोस्तों। डिज़ाइन की क्वालिटी काफ़ी अच्छी मिलती है और सबसे यूनिक चीज़ ये है लेदर फिनिश के साथ इसमें आपको कैमरे का मॉड्यूल काफ़ी फ्रेश मिल जाता है। ऐसे नहीं आईफोन टाइप के जो डिज़ाइन में कैमरे दिए गए हैं तो वैसा तो पैटर्न नहीं मिलता।
डिज़ाइन की जो क्वालिटी है वो भी काफ़ी अच्छी है और लुक वाइज भी डिज़ाइन काफ़ी अच्छा है। इन हैंड फील जो है इसकी दोस्तों काफ़ी प्रीमियम है और यहाँ पे आपको जो है फ्लैट जो है इस तरीके से बैक पैनल देखने को मिलता है, कर्व नहीं है साइड से, तो थोड़ा सा जो इस तरीके से आपको पैटर्न मिलता है। लेकिन ये प्लास्टिक के टाइप का फ्रेम है तो जो है मतलब आपको चुभेगा उभेगा नहीं, ऐसा मतलब कोई प्रॉब्लम नहीं होगी। तो ये चीज़ आपको देखने को मिलती है। क्वालिटी जो है डिज़ाइन की काफ़ी बढ़िया है दोस्तों, लुक वाइज भी मुझे काफ़ी अच्छा लगा। आपको कैसा लगा कमेंट में बताइएगा। चलिए ऑन कर लेते हैं दोस्तों हमारे Redmi A3 को, देखते हैं इसके अंदर आपको डिस्प्ले की क्वालिटी कैसे मिलती है, एक्सपीरियंस जो है इसके अंदर आपको कैसे मिलता है, यूज़ करने का एक्सपीरियंस कैसा है, चलाने में कितना स्मूथ है, कोई हैंग वगैरह का इशू देखने को मिल रहा है नॉर्मल यूज़ के अंदर भी है फिर नहीं, और डिस्प्ले की क्वालिटी कैसी मिलती है। तो जल्दी से मैं इसको सेटअप करके आपको दिखाता हूँ। वैसे इसके अंदर आपको साढ़े छः इंच की I P S H D plus display दी गई है, तो ये चीज़ तो इसके अंदर आपको सही मिल जाती है। डिस्प्ले का साइज़ काफ़ी सही है। सबसे पहली चीज़ जो है दोस्तों मैंने इसको देखा तो सबसे पहले तो इसके अंदर आपको वॉलपेपर सिर्फ एक ही मिलता है, तो ये चीज़ जो है इसके अंदर बाय डिफ़ॉल्ट जो एक ही वॉलपेपर देखने को मिलता है आपको, ज़्यादा वॉलपेपर्स तो नहीं दिएगा, मतलब ऑप्शंस भी नहीं मिलते कुछ और, अगर बाय डिफ़ॉल्ट मिलते तो काफ़ी बढ़िया रहता। बाकी दोस्तों यूज़ इंटरफेस इसके अंदर आपको कुछ इस तरीके से मिल जाता है, काफ़ी क्लीन यूआई इसके अंदर आपको दिया गया है। पहले की तरह जो है बहुत सारी फालतू की एप्लीकेशंस तो देखने को नहीं मिलती, एक्स्ट्रा एप्लीकेशंस इसके अंदर आपको नहीं दी गई। और एक्सपीरियंस जो है दोस्तों इसको यूज़ करने का मतलब इसके अंदर आपको डिस्प्ले में जो है रिफ्रेश रेट कितना मिलता है, तो यहाँ पे आपको जो है नाइन्टी हर्ट्ज़ का रिफ्रेश रेट दिया गया है, तो ये चीज़ आपको काफ़ी बढ़िया मिल जाती है। यहाँ पे आप सिक्सटी हर्ट्ज़ पे भी इसको यूज़ कर सकते हैं ज़्यादा बढ़िया बैटरी बैकअप के लिए, और नाइन्टी हर्ट्ज़ पे जो है दोस्तों आपको स्मूथनेस काफ़ी अच्छी मिल जाएगी, थोड़ा सा बैटरी बैकअप डाउन मिलेगा। अब इसके अंदर आपको जो डिस्प्ले की क्वालिटी मिलती है, कलर्स वगैरह कैसे मिलते हैं मैं आपको करीब से दिखाता हूँ। तो इसके अंदर दोस्तों आपको यहाँ पे नॉच वाला तो डिज़ाइन मिल जाता है डिस्प्ले का, जो कि कुछ इस तरीके से आपको दिया गया है। पंच होल कैमरा होता तो काफ़ी बढ़िया रहता। बाकी डिस्प्ले की जो ब्राइटनेस है बिल्कुल फुल कर रखी है मैंने, और इसके अंदर आपको जो कलर्स मिलते हैं काफ़ी सही मिल जाते हैं। ब्राइटनेस नॉर्मल टाइप की, ऐसा नहीं है कि बहुत ही ज़्यादा ब्राइट हो इसकी डिस्प्ले, तो वो चीज़ तो देखने को नहीं मिलती। डिस्प्ले की ब्राइटनेस को लेकर दोस्तों ये आपको नॉर्मल टाइप का मिल जाता है, और जो है दोस्तों कलर्स वगैरह जो आपको काफ़ी सही दिए गए हैं, तो डिस्प्ले के कलर्स में दिक्कत नहीं होगी आपको। ब्राइटनेस वगैरह भी फुल करने के बाद जो है मुझे इसकी नॉर्मल टाइप की लग रही है, तो मतलब बहुत ज़्यादा आप एक्सपेक्टेशन अगर रखते हैं कि मतलब डिस्प्ले बहुत ज़्यादा ब्राइट होगी तो वो चीज़ तो देखने को नहीं मिलती। डिस्प्ले की ब्राइटनेस नॉर्मल टाइप की है, कलर्स वगैरह काफ़ी सही है, और डिज़ाइन जो है दोस्तों नॉच वाला ये मतलब आपको नॉर्मल टाइप का मिलता है। तो डिस्प्ले की क्वालिटी को लेकर सही है। बाकी अगर डिज़ाइन पंच होल कैमरा वाला होता और जो है डिस्प्ले की ब्राइटनेस थोड़ी सी और ज़्यादा बेटर होती तो काफ़ी बढ़िया रहता, तो वो चीज़ आपको देखने को मिलती है ए थ्री में। इसके अलावा दोस्तों इस एंगल से भी मैं आपको इसका डिज़ाइन दिखा देता हूँ। लेफ्ट साइड पर यहाँ पे आपको सिम की ट्रे दी गई है, और जल्दी से मैं आपको इसको निकाल के दिखाता हूँ इसके अंदर आपको सिम की ट्रे कैसी दी गई है। डेडिकेटेड मिलती है, फिर जो है दोस्तों हाइब्रिड मिलती है। तो इसके अंदर आपको जो है यहाँ पे कुछ इस तरीके से जो दी गई है दोस्तों सिम की ट्रे यहाँ पे मिल जाती है आपको डेडिकेटेड। तो दो सिम कार्ड एक मेमोरी कार्ड, तीनों चीज़ें एक साथ लगा सकते हैं। और ये फोर जी फ़ोन है, फाइव जी तो नहीं है, तो आप इस चीज़ का ध्यान रखिएगा। नीचे की तरफ से आप देखेंगे दोस्तों तो यहाँ पे आपको चार्जिंग पोर्ट और माइक मिल जाता है। राइट साइड पर आप देखेंगे तो वॉल्यूम के बटन और पावर का बटन दिया गया है। फिंगरप्रिंट स्कैनर साइड में ही है पावर के बटन के अंदर।
ऊपर से देखेंगे तो यहाँ पे आपको स्पीकर्स मिल जाते हैं, नीचे स्पीकर नहीं है, ऊपर की तरफ है। और यहाँ पे आपको हेडफोन जैक मिल जाता है। तो दोस्तों आपको जो है थ्री पॉइंट फाइव एम एम का हेडफोन जैक मिल जाता है इसके अंदर, तो दिक्कत नहीं होगी आपको। बाकी प्रीमियम स्मार्टफोन्स में तो किसी में भी आपको ये ऑप्शन देखने को नहीं मिलता। तो ये साइड से इसका डिजाइन है। इसके अंदर दोस्तों आपको एंड्रॉइड का जो है कौन सा वर्जन मिलता है तो वो चीज़ मैं आपको दिखा देता हूँ। इसके अंदर आपको एंड्रॉइड का जो है बिल्कुल ही लेटेस्ट वर्जन दिया गया है, एंड्रॉइड फोर्टीन। तो ये चीज़ काफ़ी बढ़िया इसके अंदर आपको मिल जाती है। बाकी दोस्तों बात करें इसकी रैम और स्टोरेज को लेकर तो इसमें आपको 9200 में मिल जाएगी। छः जी बी रैम दोस्तों, एक सौ अट्ठाईस जी बी इंटरनल स्टोरेज, तो six G B one twenty eight G B ये जो है दोस्तों आपको मिल जाएगा नौ हज़ार दो सौ का। और इसके लोअर वेरिएंट्स भी आते हैं, मतलब सात हज़ार साढ़े सात हज़ार के आसपास भी ये फ़ोन आपको मिल जाएगा, दो हज़ार रुपये और सस्ता। इसके अंदर आपको तीन जी बी रैम चौंसठ जी बी स्टोरेज मिलेगी। तो कुछ इस तरीके से आपको सीन देखने को मिलता है रैम और स्टोरेज का इसका। बाकी चलिए इसको रीस्टार्ट करते हैं, मैं आपको दिखाता हूँ इसके अंदर आपको परफॉर्मेंस वगैरह कैसे मिलती है, प्रोसेसर को लेकर ये फ़ोन कैसा है। तो इसके अंदर दोस्तों आपको वैसे जो प्रोसेसर दिया गया है वो मिलता है मीडियाटेक का जी थर्टी सिक्स। अगर आप एक नॉर्मल टाइप के यूज़र हैं, थोड़ी बहुत आपको गेमिंग करनी है तो आपको प्रॉब्लम नहीं होगी दोस्तों। तो नॉर्मल यूज़ के हिसाब से ये फ़ोन काफ़ी सही है, आपको प्रॉब्लम नहीं होगी। बाकी दोस्तों अगर आप एक हैवी यूज़र हैं, जैसे आपको गेम वगैरह ज़्यादा खेलने है, मल्टीटास्किंग ज़्यादा करनी है, काम वगैरह करना है फ़ोन से, तो वो चीज़ जो है दोस्तों आपको नॉर्मल टाइप की देखने को मिलती है। मैं आपसे ये कहूँगा जैसे अगर आपका budget जो है मतलब है नौ साढ़े नौ हज़ार के आसपास और आप इस फ़ोन को देख रहे हैं तो इस budget के आसपास और दूसरा ऑप्शंस भी है, मैं इसका कंपैरिजन भी करने की कोशिश करूँगा जल्दी से, तो आप सब्सक्राइब कर लीजिएगा चैनल को। तो मैं इसका जो है कंपैरिजन करके जो है इसको आपको दिखाऊंगा कि दूसरे फ़ोन्स के साथ जो है ये फ़ोन कैसा है, परफॉर्मेंस के पॉइंट ऑफ व्यू से आपको और दूसरे ऑप्शंस भी मिल जाते हैं, तो आप चैनल को सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिए। बाकी दोस्तों रीस्टार्ट टेस्ट में देखते हैं इसमें कितना टाइम लगने वाला है। तो नॉर्मल टाइप का ही आपको टाइम देखने को मिलता है, बहुत ज़्यादा स्लो भी नहीं था और बहुत ही ज़्यादा फास्ट भी नहीं था, नॉर्मल टाइप का आपको टाइम देखने को मिलता है। और आप देख सकते हैं एप्लीकेशन ऐसे ऐसे लोड हो रही हैं। तो स्पीड वगैरह को लेकर दोस्तों मैं आपसे ये कहूँगा नॉर्मल यूज़ के लिए सही है। बाकी थोड़े बहुत अगर आप एक हैवी यूज़र है, परफॉर्मेंस ही आपको बढ़िया चाहिए तो हज़ार पंद्रह सौ रुपये आप अपना budget बढ़ा के और दूसरे स्मार्टफोन्स भी देख सकते हैं। तो ये चीज़ जो आपको नॉर्मल टाइप की इसके अंदर देखने को मिलती है। बात करें दोस्तों कैमरे के बारे में तो इसके अंदर आपको बैक साइड पर जो ये मेन कैमरा मिलता है ये सिर्फ एट एम पी का ही मिलता है। अब नंबर से फर्क नहीं पड़ता, क्वालिटी देखते हैं प्राइस के हिसाब से आपको कैसी मिलती है। तो इसके अंदर दोस्तों आपको जो परफॉर्मेंस मिलती है कैमरे की वो ठीक ठाक मिल जाती है, कलर्स वगैरह आपको सही मिल जाते हैं, पोर्ट्रेट मोड में भी जो है मतलब अच्छे से काम करता है तो आपको दिक्कत नहीं होगी। बाकी दोस्तों मैं आपसे ये कहूँगा जैसे अगर आपको कैमरे की वजह से स्मार्टफोन खरीदना है तो आप अपना थोड़ा budget बढ़ा के और दूसरे स्मार्टफोन्स भी देख सकते हैं redmi के, तो वो चीज़ आपको देखने को मिलती है। बाकी जो है नॉर्मल यूज़ के लिए सही है, ऐसा नहीं कि कोई दिक्कत होगी आपको, कलर्स वगैरह सही मिल जाते हैं आपको। बाकी जो है और ऑप्शंस जब अवेलेबल है तो उनके लिए भी मतलब जो है देखने में क्या बुराई है, तो वीडियोस आप देख सकते हैं दोस्तों। इसकी कंपैरिजन की मैं लाने की जल्दी कोशिश करूंगा redmi के फ़ोन्स के साथ भी और दूसरे ब्रांड्स में भी। तो कैमरा मुझे इसका नॉर्मल टाइप का ही लगा। बात करें दोस्तों बैटरी के बारे में तो पाँच हज़ार एम एच की इसके अंदर आपको बैटरी मिलती है। नॉर्मल एक दिन का नॉर्मल बैटरी बैकअप आराम से मिल जाएगा, लेकिन चार्जर जो है दोस्तों ज़्यादा फास्ट नहीं दिया गया, सिंपल दस वाट का मिलता है, तो वो चीज़ मुझे इसमें नॉर्मल लगी। अगर चार्जर और फास्ट होता ना तो काफ़ी बढ़िया रहता है, क्योंकि इस budget में अब जब पैंतालीस वाट के भी चार्जर आ रहे हैं दूसरे ब्रांड्स में, अभी हाल फिलहाल में आईटेल ने भी जो है स्मार्टफोन लॉन्च किया उसमें पैंतालीस वाट का चार्जर था। जनरली स्पीड जो है मतलब आपको काफ़ी बढ़िया मिलती है, सवा घंटे में वो फ़ोन जो है बिल्कुल फुल चार्ज हो जाता है। तो उस हिसाब से देखा जाए तो इसके साथ भी थोड़ा कम से कम अट्ठारह वॉट का तो होना ही चाहिए था, वो चीज़ देखने को नहीं मिलती, दस वॉट का ही चार्जर है। तो ये सारी खूबियाँ कमियाँ दोस्तों आपको मिलती है redmi के लेटेस्ट A3 के अंदर। चलिए बात करते हैं दोस्तों ये आपके लिए कैसा रहेगा कैसा नहीं। तो दोस्तों देखिए जो चीज़ मुझे इसमें काफ़ी बढ़िया लगी जिस वजह से आप इसको खरीद सकते हैं, तो एक तो इसके अंदर आपको डिस्प्ले के जो कलर्स वगैरह हैं वो काफ़ी सही मिल जाते हैं। एक्सपीरियंस जो इसको यूज़ करने का वो काफ़ी सही है, स्मूथ है, तो आपको दिक्कत नहीं होगी, इसलिए आप अच्छी डिस्प्ले के लिए इसको ले सकते हैं। ब्राइटनेस अगर आपको और ज़्यादा चाहिए तो दोस्तों वो चीज़ आपको नॉर्मल टाइप की मिलती है। डिज़ाइन अगर आपको बढ़िया चाहिए तो डिज़ाइन में मुझे काफ़ी पसंद आया, क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, इन हैंड फील काफ़ी अच्छी है, कैमरे का डिज़ाइन भी काफ़ी फ्रेश है। ऐसे नहीं मतलब थोड़ा वो आईफोन कॉपी टाइप का उस तरीके का डिज़ाइन इसमें नहीं है, तो डिज़ाइन काफ़ी बढ़िया है, क्वालिटी भी काफ़ी अच्छी है, लुक वाइज काफ़ी बढ़िया है। और दोस्तों अगर आपको जो है बैटरी अच्छी चाहिए तो आप इसको ले सकते हैं। रैम और स्टोरेज इसके अंदर आपको सही दी गई है, छः जी बी, एक सौ अट्ठाईस जी बी। और दोस्तों इसी के साथ जो है दोस्तों आपको जो परफॉर्मेंस मिलती है नॉर्मल टाइप की मिल जाती है। बाकी एक फोर जी स्मार्टफोन है, फाइव जी नहीं है। और जो है दोस्तों प्रोसेसर नॉर्मल टाइप का दिया गया है। तो मैं आपसे ये कहूँगा वैसे फ़ोन तो सही है, लेकिन जो है सात साढ़े सात हज़ार में जो वेरिएंट आ रहा है ना इसका तीन जी बी चौंसठ जी बी वाला, वही मतलब सही है। बाकी अगर आप मतलब छः एक सौ अट्ठाईस इसका खरीदते हैं साढ़े नौ हज़ार में, तो मैं आपसे ये कहूँगा मतलब इतने budget मतलब जब आपका हो गया साढ़े नौ हज़ार का, तो थोड़े से और पैसे बढ़ा के, हज़ार रुपये बढ़ा के तो आप दूसरे स्मार्टफोन्स भी देख सकते हैं। तो मैं कंपैरिजन ज़रूर करूँगा उसका। आपको किसी इसके साथ जो है मतलब कंपैरिजन देखना है किसी और फ़ोन के साथ तो आप कमेंट करके बताइएगा। बाकी मुझे जो है जिन चीज़ों के लिए ये फ़ोन अच्छा लगा, एक तो इसका डिज़ाइन है, क्वालिटी में डिस्प्ले है, बैटरी और जो है दोस्तों आपको नॉर्मल टाइप की परफॉर्मेंस मिल जाती है, नॉर्मल कैमरा दिया गया है। बाकी इसकी प्राइसिंग का मैं साढ़े नौ हज़ार के आसपास ही है, तो वो चीज़ देखने को मिलती है। और जो चीज़ मुझे इसमें एवरेज लगी, एक तो फोर जी स्मार्टफोन है, दूसरा इसके अंदर आपको जो है प्रोसेसर इतना बढ़िया नहीं दिया गया कि मतलब जैसे अगर आप एक हैवी यूज़र हैं तो आपको दिक्कत ना हो। और दोस्तों आपको जो है फाइव जी फ़ोन नहीं मिलता, तो ये चीज़ें जो है थोड़ी मोटी मोटी जो इसके अंदर आपको एवरेज टाइप की देखने को मिलती हैं। अब आपको ये पसंद आया या फिर नहीं, या फिर आप इसका कंपैरिजन देखना चाहते हैं, आप कमेंट करके बताइएगा। वीडियो दोस्तों अगर आपको अच्छी लगी तो उसको एक लाइक करके जरूर जाइएगा। चैनल पर आप नए हैं, सब्सक्राइब नहीं करा तो सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि नई वीडियोस आप तक पहुंचते रहें। हेल्पफुल लगी वीडियो तो शेयर जरूर करिएगा अपने दोस्तों के साथ। चलिए मिलता है अगली वीडियो में, तब तक के लिए टेक केयर, बाय बाय।